Hello friends, welcome back to my YouTube channel Commerce and BBA classes. आज की वीडियो में हम computer की डेफिनेशन और उसकी full form के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले हम computer की डेफिनेशन देखते हैं। Computer is an electronic device which takes data from the input devices, processes it and produce the result as output. Computer एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है। इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस का मतलब होता है computer को चलाने के लिए इलेक्ट्रिसिटी की रिक्वायरमेंट होती है। Computer बिना पावर सप्लाई के वर्क नहीं करता। Computer इनपुट डिवाइस की मदद से रो डाटा को कलेक्ट करता है, उसे प्रोसेस करता है और एक डिज़ायर्ड आउटपुट देता है। अब हम देखेंगे computer को इन्वेंट किसने किया था। Computer was invented by Charles Babbage. Computer को चार्ल्स बेबेज ने नाइनटीन सेंचुरी में इन्वेंट किया था और चार्ल्स बेबेज को हम फादर ऑफ computer भी कहते हैं। अब हम computer की full form देखेंगे। सी से होता है कॉमनली, ओ से ऑपरेटेड, एम से मशीन, पी से पर्टिकुलरली, यू से यूज्ड, टी से टेक्निकल, ई से एजुकेशनल और आर से रिसर्च। अगर इसे हम पूरा पढ़ेंगे तो commonly operated machine particularly used for technical and educational research. Computer एक कॉमनली ऑपरेटेड मशीन है जिसका यूज़ हम टेक्निकल एजुकेशनल रिसर्च में करते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरी वीडियो को like, share और मेरे चैनल को subscribe करना ना भूलें। Thanks for watching my video.